आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Mendelian genetics applies on, Mendelian genetics जो है किस पर अप्लाई होती है? तो Mendelian genetics की बात करें तो Mendelian genetics लागू होती है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने वाले ऑर्गेनिज्म पर। सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने वाले ऑर्गेनिज्म जो हैं वहीं पर हम बात करते हैं Mendelian genetics की। जनरली जो है इस केस में ऑर्गेनिज्म जो है सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने वाले ऑल ऑर्गेनिज्म जो है वो होते हैं डिप्लोइड कंडीशन में, और डिप्लोइड कंडीशन में ये ऑर्गेनिज्म होते हैं, इनको जेनेटिक कॉम्पोजिशन को टू एन से दिखाते हैं। और ये ऑर्गेनिज्म जो है इस सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने के दौरान मियोसिस करते हैं अपनी लाइफ में, और मियोसिस जो है उससे फॉर्म करते हैं गैमेट्स। यहाँ गैमेट्स का फॉर्मेशन होता है और गैमेट्स जो है हैप्लोइड्स होते हैं, और गैमेट्स के फ्यूजन होने से ये गैमेट्स आपस में फ्यूज करके एक नई सेल बनाते हैं, डिप्लोइड सेल, जिसको कहा जाता है जाइगोट। तो इस तरह से जो है हैप्लोइड और डिप्लोइड के बीच में alternation of generations sexually reproduce करने वाले ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलता है। और Mendelian genetics जो है वो इन्हीं पर लागू होती है, सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने वाले एनिमल्स पर या ऑर्गेनिज्म पर। तो यहाँ पर जो है दो इंपॉर्टेंट फेज होते हैं इनकी लाइफ में। फर्स्ट जो है वो होता है meiosis reductional division, gamete formation के समय होता है, और सेकंड होता है गैमेटिक फ्यूजन, जिससे कि जाइगोट फॉर्म होता है, और जाइगोट आगे चलकर एम्ब्रियो बनाता है, और एम्ब्रियो में डेवलपमेंट होने के बाद जो है एम्ब्रियो डेवलप होकर बनाता है कंप्लीट ऑर्गेनिज्म को। तो इस तरह से जो कंप्लीट ऑर्गेनिज्म जो है यहाँ पर बन रहा है वो ऐसा पैटर्न जो है हमें सिर्फ और सिर्फ देखने को मिलेगा केवल और केवल सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने वाले एनिमल्स में देखने को मिलेगा। तो Mendelian genetics हमेशा अप्लाइड होगी, डिप्लोइड ऑर्गेनिज्म पर, हैप्लाइड पर लागू नहीं होती, न ही प्रोकैरियोट्स पर लागू होती है, क्योंकि प्रोकैरियोट्स में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो एब्सेंट होता है। यहाँ कोई भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं पाया जाता। प्रोकैरियोट्स में अल्टरनेटिव ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जरूर मिलते हैं, जहाँ जो कि जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन के द्वारा शो होते हैं, तो उस पर Mendelian genetics लागू नहीं होती, न ही माइकोप्लाज्मा पर लागू होती, क्योंकि ये भी प्रोकैरियोटिक सेल का टाइप है और माइकोप्लाज्मा को बैक्टीरिया विदाउट सेल वॉल कहा जाता है। माइकोप्लाज्मा में सेल वॉल जो है एब्सेंट होती है, तो इसे बैक्टीरिया विदाउट सेल वॉल या फिर इनको और भी कई टर्म दी जाती है, जैसे joker of the plant kingdom, joker of microbiology या जोकर ऑफ प्लांट किंगडम जो है वो कंसिडर किया जाता है माइकोप्लाज्मा को। तो यहाँ पर दिए गए क्वेश्चन में Mendelian genetics जो है वो डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म पर लागू होगी, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन टू।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।